नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल एस्ट्योलोजिकल गुरुजी में और हमसे जुनने के लिए हमारी चैनल को सस्क्राइब कर सकते हैं और साथ में ही बिल आइकन को दबाए जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके तो सबसे पह करने नहीं देवी देवताओं की पूजा एवं अविसेक करने का विधान किया गया है सुरियो की किरने हमारे घर में परविष करे तो घर की सारी नकरात्मकुरजा नश्थ हो जाए सास्त्र कहते हैं कि मनुश्य के सुबह जल्दी व्याक कर, नित्य कर्मिस से निवरत्थ होकर, रस्नानादी करके ही भोजन करना चाहिए तभी उसके सुप्भल की प्राप्ती होती है और उसका दिन में सुभ जाता है इसके अलावा सास्त्रों में साथ ऐसी चीजों के बारे में बताये गया है यदि किसी वेक्टी को सुभा के समय इन साथ चीजों की दर्सन हो जाए तो यह उसके जीवन में सुख समर्द्धी आने का संकेत है तो चलिए जान लेते हैं उन साथ चीजों के बारे में पर उससे पहले आपने चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो इसे सस्क्राइब कर लिजिए साथे वीडियो को लाइक करना ना भूले पहले चीज अगर किसी वेक्टी को सुभा के समय अपने आसपास जल का पक्छी या सफेद रंग का फोल दिखाई दी तो उसे समझ जाना चाहिए कि उसके दिन अच्छा भीतने वाला है क्योंकि ये दोनों को ही सांती का प्रतिक माना गया है पुस्री चीज, सुभा के समय उठते ही, अगर आप द्वार पर गाय दिखाई दे या उसकी आवास सुनाई दे, तो समझ जाना चाहिए कि वह दिन बहुत ही सुभ जाने वाला है, सुभा सुभा द्वार पर गाय का दिखना धन प्राप्ती का संकेत माना गया है, तीसरी सुभा के समय नारियल, संक, मोर, यहन से आधी का दिखना विश्व माना जाता है, इसे विक्ती की तरकी होती है, और इसके जीवन में चल रही परसानियों से मुक्ती मिलता है पांचवी बात, अक्सर घर के सामनी गाय के गोबर देने से लोग परिसान हो जाते हैं, लेकिन जोती सास्तुयों के नुसार इसे अच्छा संकेत माना गया है, कहते हैं इसे देवी लक्ष्मी प्रसन्य होती है, और घर में उनका आगमन होता है चटी बात, सुबह के हतेलियों को दर्सन करना भी अत्यंत सुभ माना गया है, हतेलियों में मालक्ष्मी, मासर स्वती और भगवान से कृष्ने का वास होता है, जिसे धन, ग्यान और शुक की प्राप्ती होती है आठवी बात, यदि किसी विक्ती को सुबह सुबह, भगवान गनेश जी की मुर्ती या तस्वीर के दर्सन हो जाए, तो इसे अत्यंत सुभसंकित माना गया है, कहते है इसे विक्ती के जीवन में आने वाला कोई बरा संकट चल चुका है नवी बात, यदि सुबह उठते ही आगन में चिरिया चहचाहती हुई दिखाई दी, तो समझे कि आपके घर में धेन का आगमन होने वाला है, और जल्दी ही आपकी दरीवी का अंत होने वाला है दसवी बात, सुबह के समय, यदि आपको नास्ता हुआ मोर या नास्ते हुए मोरनी की तस्वीर दिखाई दी, तो इसी भी सुब संकेत माना गया है इसे घर में खुझाहली आने के साथ सुकत समचार मिलने की संभावना होता है तो दोस्तों, यह थी वो दस चीजी जिनका सुबह के समय दिखना अत्यांत सुबह माना गया है अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और कॉमेंट बॉक्स में जैलक्षी माता लिखे और हमारे चैनल को सस्क्राइब करें धन्यवाद दोस्तों